बेचियों की तालीम पर कटर सोच, बंदिशे लगाने की कोशिश में हैं, तो आज इसी मुद्धे पर चर्चा लेकिन मौलाना मदनी का बयान सुनिये को एजूकेशन से धर्म परिवर्तन को उर्जा मिल रही है अपनी बच्चियों को धर्मांतरण के प्रलोबन से बचाने के लिए हमें अपने सिक्षन संस्थान खोलने ही होंगे देश में तेजी से धर्म उत्याग बढ़ रहा है, धर्म परिवर्तन का सिलसिला खतरनाक है यह तमाम फैसले महलाओ के पक्षम हो रहे हैं, बच्चों को के एजूकेशन के नाते वो एक अलग तरह का आरोप लगा करकर मोदी जी और योगी जी और पार्टी को बंदाम करने काम कर रहे हैं यह 17 साल से प्रोविजन स्टोर चला रहे थे और हर दिन आठ से 9000 का बिजनस करते थे अचानक से यह दो गुना हो गया, जानना चाहते हो कैसे तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करें इसी काम के लिए और एजुकेशन को बंदाम करने काम कर रहे हैं और शुक्षा के मंदर में साजिश का शक क्यों? यह सवाल उट रहे हैं, सवाल जल्दी से आपको बताते हैं कि आखिर आज की यह जो डिबेट है, उसको लेकर सवाल क्या निकल कर सामने आए हैं? शुक्षा के मंदर में साजिश का शक क्यों? साथ पढ़ने से कनवर्जन का क्या कनेक्शन है? यह अपने आप में एक बड़ा सवाल है पाटशाला में साथ पढ़ाई इसलाम पर मुसीबत आई यह सवाल उठ रहा है, क्या शरियस से चरेंगे स्कूल? क्योंकि इस तरह के बयान भी जब सामने आते हैं उसके बाद बीजेपी की तरफ से जरूर कहा जाता है कि देश जो है समिधान से चलेगा ना कि शरियस से और हमारे साथ खास मेमान जुड़ रहे हैं शंशी आजाज जी, नेता भारती है, जनता पार्टी से हमारे साथ जुड़ चुके कौसर हसन मजीदी है, अध्यक्ष है, सुफी खान का एसोसियेशन से आपका स्वागत है और मौलाना इलियास हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बहुत स्वागत है आप सबी लोगों का मौलाना इलियास साथ चर्चा की शुरुवात आप से, इस बयान का समर्थन करते हैं कि आप को एजुकेशन नहीं होनी चाहिए, धर्म परिवर्तन हो जाता है देखिए पेगर मौम्मद अला सलम के दोड़ से लेके आज तक और उससे पहले जित्ते भी इसलाम के नभी गुजरे आदम अलियसलाम पहले इनसान तक लड़कियों के लिए हिजाब, पुरान हदीथ में, साथ में वेदा, गीता उपनिशत में भी हुकम है और हिजाब के साथ मस्जड भी जाएगी, मदर्सा भी जाएगी, स्कूल भी जाएगी, कालेज भी जाएगी युनिवरसिटी भी जाएगी, डॉक्टर इंजिनियर भी बने गी और बेटरी म weitना मुसलन भी रहेगी तो औरतों के लिए हिजाब लाजिम है और वो हिजाब का पुरा खुलासा खुरान अदीस के अंदर मौजूदे तालीम पर रुकावट नहीं है और खवातीन की तालीम के साथ साथ लड़कों को भी सही तालीम मिलेगी तो आज जो भारत Human Development Index में, Freedom Index में और Hunger Index में बिलकुल नीचे आ गया है और तबाही की तरफ जा रहा, Unemployment में, Crime में हाई हो गया, वो खत्म होगा सही एजुकेशन हिजाब के साथ, और ये परिगमर मौहमस लास्राव की बीवियों ने भी दिया है आपकी बेटी ने भी दिया है, और आज हमारी मा है, मेरी बीवी है, मेरी बेटी है, मेरी बहन है, डॉक्टर, एजुकेशनिस्स, वो दे रही है तो हिजाब के साथ एजुकेशन आज़ेए लड़के साथ एजुकेशन तो ठीक है जो आप बात कह रहे हैं वो अपनी जगे सही है गलत है वो एक अलग अलादा मामला है लेकिन यहाँ पर मदनी साब कह रहे हैं कि भाई साथ में नहीं पढ़ाना चाहिए को एजुकेशन नहीं होनी चाहिए लड़कियों के लिए अलग 10 और 12 में तक बैट रही हैं और वहाँ पर हिजाब नहीं है तो यखीनां तबाही आना लाजिम है आप ये बात कोई भी मेडिकल एसोसियेशन के डॉक्टर से पूछ लीजिए कि किस तरीखे से एबॉशन के रेड़स बढ़ते जा रहा हैं भारत में और खास तोर पर फेस् लाज़त के लिए हिजाब लाजिम लड़के लड़कियों का बगर हिजाब के एक लासरूम में बैटना गोयाचिन में आनके अपनी बेटी को बिजने के मरा रहे हैं आपका कहना है वो साथ बैटके पढ़ सकते हैं लड़के लड़कियां लेकिन वो हिजाब पहने हिजाब के मानी ये है आर्ड हैनी चाहिए लड़के लड़कियों के बीच में एक तो है कि बुर्खा रेना चाहिए हिजाब रेना चाहिए अपने आपको कवर करें लड़के लड़कियों की तरफ ना देख सके और लड़किया लड़कों को ना देख सके बीच में आर्ड हैनी उसी को ही जाब ठीक है कौसर असन जी हमारे साथ है और हमारे साथ अज्रा मोबिन जी भी आ चुके हैं समाजिक कारे करता है अज्रा मोबिन जी कैसे देखा जाए मद्दी साब के इस बयान को वो कह रहे को एजुकेशन पर उन्होंने सवाल उठा दिया है देखिए मद्दी साब ने किस एंगल से उन्होंने कहा है मैं वो एक आलम दीन है मैं उनकी बात को काट तो नहीं सकती हूँ और ना भी मैंने उनका बयान पुरा सुनाए और जहां तक एजुकेशन का मसला है बच्चीयों का तो देखिए इसलाम कभी इस चीज़ को जो खवात हैं उनकी तालीम के लिए कभी पाबंदी नहीं लगाई है और हमेशा हमेश से तालीम को बढ़ावा दिया गया है इसलाम में भी और मुझे नहीं लगता है कि कुछ ऐसे कॉंट्रोवर्शियल बात को ला करके बच्चीयों की पढ़ाई पर उन चीज़ों का असर अगर पढ के बीच में जाती हूँ लेकिन मुझे पता है कि मेरी कya limits है मेरी क्या दारहे मुझे बंढ़ा करना है कि नहीं करना में हजाब के साथ हर काम अंजाम देती मुं तो मुझे लगता है वो घर से हमारी परवरिश में क्या डाला जा रहा है, मेरे अंदर क्या संस्कार डाले गए है, तो अगर एक अच्छी परविश घर से मिल रहे है, दीनी माहौल हमारे घर से हमको मिल रहे है, तो मैं पूरा बयान पढ़के बता दूंगा और सुना दूंगा आप लोगों को, थोड़ा कन्फियूज है नह आप लोग हिजाब पे जदा डिबेट कर रहे हैं, ये सतरा साल से प्रोविजन स्टोर चला रहे थे और हर दिन आठ से नौ हजार का बिजनस करते थे, अचानक से ये दो गुना हो गया, जानना चाहते हो कैसे, तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करें